हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर दो। और चैप्टर नंबर दो आपका पूरा जो थ्योरी है, पूरा जो जितनी भी थ्योरी थी सारे ख़त्म हो चुकी हैं। आज हम उसके प्रश्न यानी कि अभ्यास प्रश्न पे बात करेंगे। और सबसे पहली बार हम लोग देखेंगे कि अभ्यास प्रश्न में क्या है और कैसे आंसर देंगे, ठीक है। आज का वीडियो जो होगा वो सबसे बेटर होगा। और आप सभी का, आप सभी मित्रों का स्वागत है इस नए वीडियो में। बहुत दिनों से, कुछ दिनों से हम लोग प्रॉब्लम में फंसे थे तो इस कारण वीडियो नहीं बन रही थी। आपके बहुत सारे कमेंट आ रहे थे तो थोड़ी सी बहुत सारी समस्या थी, लेकिन हम लोग किसी भी समस्या से जूझ के आप लोगों को वीडियो बनाते हैं और अभी उसी समस्या से हम लोग जूझ रहे हैं, लेकिन आप लोगों का वीडियो फिर से अब लगातार बनेगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं अभ्यास प्रश्न में सबसे पहला क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन देखिएगा, सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? सबसे पहला क्वेश्चन यही है कि जब लोहे की किल को नीले कॉपर सल्फेट में विलयन में डुबाया जाता है तो कुछ समय के बाद लोहे की किल जो होती है कैसी हो जाती है, ठीक है। क्वेश्चन ये है कि जब लोहे की किल को नीले कॉपर सल्फेट के विलयन में क्या किया जाता है बच्चों, डुबाया जाता है, तो कुछ समय बाद, यानी कि समय, कुछ समय बाद जो होता है उस लोहे की किल मतलब कैसी होती है, मतलब लोहे की किल किलें क्या होती हैं, मतलब किस रंग की हो जाती है, कैसा हो जाता है। ऑप्शन ही देखिएगा, पहला है वो घुल जाती है और नीला रंग विसर्जित होता है, ठीक है। और दूसरा किस चीज क्या है, घुल जाती है लेकिन नीला रंग विसर्जित नहीं होता है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन ये है कि नहीं घुलती और नीला रंग विसर्जित नहीं होता है। चौथा ऑप्शन ये है कि नहीं घुलती लेकिन नीला रंग विसर्जित होता है। तो ऑप्शन नंबर जो आपका लास्ट डी है, डी, वो आपका इसका ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। कौन सा सही होगा बच्चों, डी। देखो जब नहीं घुलती नहीं है लेकिन नीले रंग में क्या हो जाती है, विसर्जित हो जाती है। देखिएगा, जैसे मेरे कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे एक मान लीजिए कि आपने क्या रखा है, बीकर रखा है, ठीक है, ध्यान सुनिएगा। और इस बीकर में आपका क्या है बच्चों, इसमें मान लीजिए कि कॉपर सल्फेट, किसका विलयन है बच्चों, copper sulphate, C U S O four को बोलते हैं बच्चों कॉपर सल्फेट। ये कॉपर सल्फेट का क्या है बच्चों, विलयन है। क्या है बच्चों, विलयन है। इस विलयन में एक कॉमन चीज देखिए, एक इसमें कॉमन चीज क्या है, तो सबसे बड़ा कॉमन चीज इसमें यह है बच्चों कि लोहे की किल है ना, तो क्या कभी भी लोहे के किल को हम डालेंगे तो विलयन में वो घुलेगा नहीं। देखो अगर हम किसी भी उसको किसी लोहे का जो मान लीजिए कि यहाँ पे दिखा रहे हैं मैं आपको, यहाँ पे आपका मान लीजिए क्या है, ये लोहे की किल है, ध्यान से समझिएगा, ये लोहे की क्या है बच्चों, लोहे की किल है, लोहे की क्या है बच्चों, किल है। तो इस लोहे के किल को जब आप किसी भी विलयन में डालोगे तो गलेगा नहीं, कंफर्म है। एक तो ये चीज है। अब ये कह रहा है कि वो किस रंग में विसर्जित होता है, ठीक है, तो वो आपका लोहे का कील जब भी कोई भी लोहा लगभग कॉपर सल्फेट के विलयन में डाला जाता है तो किस रंग का हो जाता है बच्चों? तो वो अपना रंग धारण कर देता है, नीला हो जाता है। मतलब कुछ समय के बाद कैसा हो जाएगा? नीला हो जाता है। तो आपका सही ऑप्शन क्या होगा? लास्ट वाला, कि लोहे के कील घुलती नहीं है और नीला रंग क्या करती है, यानी कि नीले रंग को विसर्जित करती है। ऑप्शन नंबर क्या सही होगा बच्चों? डी, यानी कि ये कंफर्म है कि लोहा तो घुलेगा नहीं। समझ में आया पहला? चलेगा, दूसरा क्वेश्चन ध्यान देते हैं। दूसरा मेरा क्वेश्चन क्या है, चलेगा दूसरे क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। दूसरा क्वेश्चन ये है बच्चों कि स्प्रिट को हथेली पर रखने से ठंडा महसूस होता है, क्यों? मतलब जो स्प्रिट होता है, जैसे स्प्रिट तो कई होते हैं ना, स्प्रिट कई प्रकार के होते हैं, जैसे एक हाइड्रोजन का स्प्रिट हो गया, ठीक है, या एक जो होता है साफ करने के लिए स्प्रिट आते हैं, मतलब अलग-अलग प्रकार के स्प्रिट आते हैं ना। तो कह रहा है कि जैसे वह मतलब हाथ पे, हथेली पे, मतलब हाथ की जो हथेली होती है, ध्यान से देखिएगा, ये हाथ की हथेली, इस हथेली पे रखा जाता है तो आपको ठंडा, मतलब हथेली ठंडा महसूस होता है, क्यों? तो क्यों हो जाता है? तो ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि अत्यधिक वाष्पशील द्रव है, यानी कि क्यों ठंडा हो जाता है? क्योंकि वो क्या करती है कि जो आपके बॉडी के अंतर्गत क्या है, रक्त भी है तो एक द्रव होता है ना, जो आपके अंदर रक्त भी होता है, क्या होता है, द्रव होता है, तो उसको क्या करती है बच्चों, वाष्पित करती है। क्या कर सकती है, मतलब वाष्पित द्रव है, मतलब वो क्या होता है बच्चों, वाष्पित द्रव होता है। कौन? स्पीड। तो आपका सही आंसर क्या होगा? दूसरे का सही आंसर होगा बच्चों सी। दूसरे का सही आंसर क्या होगा बच्चों? सी, यानी कि क्या, अत्यंत वाष्पित द्रव है। ठीक है, समझ में आया? क्वेश्चन नंबर तीसरा, क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या है, ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या है, कह रहा है कि दूध से दही का बनने में कौन सा परिवर्तन, यानी कि दूध से क्या बनना है बच्चों, दही बन रहा है, तो कौन सा परिवर्तन होगा? तो दूध से दही बनने का कौन सा परिवर्तन होता है बच्चों, रासायनिक परिवर्तन। क्या होता है बच्चों, रासायनिक परिवर्तन। यानी कि आपका किताब में ऑप्शन जो भी दिया होगा तो आपका ऑप्शन क्या दिया है बच्चों, डी। यानी कि दूध से दही बनाने में क्या होता है बच्चों, मतलब कौन सा परिवर्तन होता है, रासायनिक परिवर्तन। देखो बच्चों, एक मैंने कॉमन चीज आपको पढ़ाया था, physical product is the chemical product, रासायनिक परिवर्तन और भौतिक परिवर्तन मैंने बताया था। तो रासायनिक परिवर्तन में थोड़ा सा बात करेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। देखो बच्चों, रासायनिक परिवर्तन में क्या होता है, तो आप बता डालो ना, रासायनिक परिवर्तन का मतलब होता है कि जब कोई पदार्थ, क्या बच्चों, रासायनिक परिवर्तन का मतलब यह होता है कि जब कोई पदार्थ जो होता है एक या एक से अधिक अवस्था में परिवर्तन हो और परिवर्तन होने के पश्चात पुनः अपनी अवस्था में लौट के न आए, उसे हम क्या कहते हैं बच्चों, रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। रासायनिक परिवर्तन किसे कहते हैं, तो जब कोई पदार्थ एक या एक से अधिक अवस्था में क्या होता है, परिवर्तन होता है और परिवर्तन होने के बाद पुनः अपनी अवस्था में लौट के नहीं आता, उसे हम रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। तो क्या बनना है, देखिएगा, आपको मैंने यहाँ पे मैंने बोला है कि दूध से दही बनना कौन सा परिवर्तन है, मैंने बोल रहा है रासायनिक परिवर्तन है। कौन सा परिवर्तन है बच्चों, रासायनिक परिवर्तन है। दूध से दही बनना कौन सा परिवर्तन है बच्चों, और सो मिस्टेक, सॉरी बच्चों, यहाँ पर मिस्टेक हो रहा है। दूध से दही बनना तो रासायनिक परिवर्तन के रूप में आता है, लेकिन उसमें कौन सा, मतलब कौन सा परिवर्तन होगा बच्चों? क्षारीय परिवर्तन। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सी होगा आपका सही ऑप्शन। कौन सा परिवर्तन होगा बच्चों? क्षारीय, क्षारीय परिवर्तन बोल दिया, बता दिया, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। कौन सा परिवर्तन होगा? क्षारीय परिवर्तन। लेकिन भौतिक रासायनिक परिवर्तन याद रखेंगे कि जब कोई एक या एक से अधिक अवस्था में कोई पदार्थ चेंज होता है और अपने अवस्था में लौट के नहीं आता है, बदलता है, तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? रासायनिक परिवर्तन। तो दूध से दही बनना कौन सा परिवर्तन है बच्चों? क्षारीय परिवर्तन। और दूध से दही बनता है ना, दूध से दही बनता है तो दूध से दही बनाने के लिए कौन उत्तरदायी होता है बच्चों? बैक्टीरिया। कौन? लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया। समझ में आ रहा है बच्चों? दूध से दही बनने के लिए कौन उत्तरदायी होता है बच्चों? बैक्टीरिया। मतलब कौन सा परिवर्तन होगा? क्षारीय परिवर्तन के कारण। और उसमें किसके द्वारा होता है बच्चों? तो बैक्टीरिया के कारण। और वो बैक्टीरिया क्या होता है बच्चों? Lactobacillus bacteria. ओके, अगला क्वेश्चन देखिएगा, ठोस अवस्था में अणुओं की गतिज ऊर्जा होती है। देखो ठोस अणुओं में अणुओं की गतिज ऊर्जा होती है। ऑप्शन आपका क्या होगा कि द्रव के अणु के, द्रव के अणु, देखो पहला ऑप्शन क्या है, गैस के अणु से अधिक, गैस के अणुओं के बराबर, द्रव के अणुओं से अधिक या द्रव के अणुओं से कम। तो द्रव के अणुओं से क्या होगा बच्चों? कम। आपका ऑप्शन क्या होगा? इसका फोर का कौन सा ऑप्शन सही होगा? डी, डी, डी ऑप्शन सही होगा ना। देखो अब इसको मैं समझा रहा हूं, ध्यान से, ध्यान से सुनना बच्चों, जो चीज ना समझ में आए बोलिएगा, ठीक है। क्वेश्चन क्या है? द्रव अवस्था में अणुओं की गतिज ऊर्जा होती है। द्रव अणुओं में अणुओं की गतिज ऊर्जा होती है। देखो ऑप्शन क्या है, नहीं यहाँ पे क्वेश्चन पे ध्यान सुनो। क्वेश्चन ये है, मतलब द्रव अणुओं, द्रव के अणुओं में कमी ना सही, मतलब ऑप्शन तो सही ये रहेगा ना, लेकिन क्वेश्चन क्या है, सॉरी यहाँ पे क्वेश्चन देखिएगा, ठोस अवस्था में अणुओं की गतिज ऊर्जा होती है। ठोस अवस्था में अणुओं की गतिज ऊर्जा होती है, तो ऑप्शन में दिया है क्या बच्चों, द्रव के अणुओं की गतिज ऊर्जा से कम, यही ऑप्शन दिया होगा, यानी कि द्रव के अणुओं से कम, यानी कि द्रव के अणुओं से क्या बच्चों कम। अब ध्यान से सुनो, मैंने बताया है, यानी कि द्रव के अणु से कम क्यों होगा, इसका मतलब ठोस होता ना, ठोस के अणु, तो वो आपका सही होता, लेकिन वो क्वेश्चन ही दे डाला है ऐसे। क्वेश्चन क्या दिया है, ठोस अवस्था में ना तो अणुओं की गति ऊर्जा होती है, यानी कि द्रव अणुओं से क्या होती है बच्चों, कम होती है। क्यों? क्योंकि जो ठोस के अणु होते हैं, ध्यान से देखो, ऑप्शन नंबर डी सही होगा, लेकिन ध्यान से देखो, सुनो, जो ठोस होते हैं, ठोस के जो अणु होते हैं, ठोस के अणु क्या होते हैं बच्चों, पास पास होते हैं ना, आपस में चिपके होते हैं। ध्यान से सुनो, मजा आएगा इस वीडियो में, समझते रहना क्वेश्चन और जो आपका विकल्प सही है, हंसते हुए पढ़ो, आपका मेहनत रंग लाएगा इस साल बच्चों। पॉलिटेक्निक में टॉप करोगे कंपटीशन में, बस ध्यान से पढ़ते रहो। देखो यहां पे द्रव अणुओं से कम क्यों होता है, क्योंकि जो ठोस के अणु होते हैं वो क्या होते हैं बच्चों, पास पास होते हैं, आपस में चिपके होते हैं, चिपके, और जब चिपके होंगे तो इनका आकर्षण ज्यादा होगा, गतिज ऊर्जा क्या होगा, कम होगा। बोलो समझ में आया? इसमें इनका क्या होगा? आकर्षण ज्यादा होगा, लेकिन गतिज ऊर्जा क्या होगा बच्चों? कम होगा। समझ में आया? इसलिए ये द्रव के अणु से क्या होंगे? कम। क्वेश्चन नंबर अगला, जो चीज ना आए कमेंट में लिखो, हम आपके लिए हाजिर हैं। ओके बच्चों, question number five, question number five क्या है? अंतरा आणविक बल अधिक होता है। देखो अंतरा क्वेश्चन को समझो, अंतरा आणविक बल का मतलब क्या होता है बच्चों? खाली स्थान। और कह रहा है कि अंतरा आणविक बल अधिक होता है, किसमें होगा? ठोस में, द्रव में, गैस में, तीनों में। क्या होगा बच्चों बोलो? आप कुछ क्वेश्चन का आंसर जानते हो, मैंने इसको बहुत डीपली पढ़ाया है। ऑप्शन नंबर कोई भी हो, ऑप्शन से मतलब नहीं है, सीधी सी बात है, देखते देखते ट्रिक मारो। किसमें होगा बच्चों? ठोस में। अभी आप इसी पे तथ्य है, यानी कि कह रहा आंतर, अंतरा आणविक बल अधिक होता है, किसमें बोलो? अभी बताया यार, ठोस में। सेम इस पे ही क्वेश्चन का हल मिल जाएगा। देखो ऑप्शन क्या होगा ठोस में? पहला ऑप्शन आपका है ए, मान लेना सही। पांचवा का कौन सा सही होगा? ए। देखो यहां पर वही बात मैं समझा रहा हूं ध्यान से। जो ठोस के अणु होते हैं वो पास पास होते हैं ना, आपस में क्या होते हैं बोलो? चिपके होते हैं। क्या होते हैं? चिपके होते हैं। और चिपके होंगे तो आकर्षण क्या होगा? ज्यादा, गति नहीं कर पाएंगे, तो उनमें अंतरा यानी खाली स्थान क्या होगा? कम, और आकर्षण बल क्या होगा? आकर्षण क्या होगा? ज्यादा। समझ में आया? चलो अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर छह, छह पे आ जाओ ध्यान से। छह, क्वेश्चन नंबर छह देखो ध्यान से। कह रहा है जिस ताप पर द्रव का वाष्प दाब, जिस ताप पे द्रव का क्या बच्चों वाष्प दाब वायुमंडल दाब के क्या हो जाए? बराबर हो जाए। यानी कि जिस ताप पर द्रव का वाष्प दाब, द्रव का क्या बच्चों, द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के क्या हो जाए? बराबर हो जाता है, तो उस ताप, उस ताप को कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चों? गलनांक, हिमांक, क्वथनांक या क्रांति ताप। यही ना ऑप्शन होगा आप में। तो सौवा का क्या होगा बच्चों? सी। क्या होगा बच्चों? क्वथनांक। क्या होगा बच्चों? क्वथनांक। ऑप्शन नंबर कौन सा बच्चों? ऑप्शन नंबर आप में जो सही होगा वो होगा सी। कौन होगा बच्चों? सी। क्वेश्चन को ध्यान से एक बार और देखो, सही होगा सी आपका इसमें। क्वेश्चन क्या है बच्चों? जिस ताप पर द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के क्या हो जाता है? बराबर हो जाता है, तो उस ताप को कहते हैं। अगर मान लो दाब ये है, वायुमंडलीय दाब दोनों क्या हो जाए बच्चों? बराबर हो जाए, तो इसका मतलब क्वथनांक आ जाएगा, न तो वो गलेगा न ही आपका हिमांक होगा, वो क्या होगा? क्वथनांक, यानी कि टेम्परेचर क्या हो गया बच्चों? इक्वली हो गया, बराबर हो गया। ठीक है, जो चीज ना आए कमेंट बॉक्स में लिखो, आपकी मेहनत रंग लाएगी, आप पॉलिटेक्निक में टॉप पे जाएंगे बच्चों। लाइक करो, शेयर करो ज्यादा से ज्यादा, ठीक है बच्चों, पढ़ो मन से।
कमेंट बहुत दिनों से सुन रहा था लेकिन प्रॉब्लम थी। अब ध्यान से देखो क्वेश्चन नंबर सात, वीडियो लगातार चलेंगे लेकिन आप लोग ध्यान दें। क्वेश्चन नंबर सात बाबू हँसते हँसते पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर सात, चलो आ जाओ। देखो क्वेश्चन नंबर सात क्या है, कॉपी पेन किताब लेके बैठो, सब कुछ लेके बैठो। क्वेश्चन नंबर सात, किस पदार्थ का ताप बढ़ाने पर उसके अणुओं की ऊर्जा, ऊर्जा में होगी, यानी कह रहा है किस पदार्थ का ताप बढ़ाने पर उनके अणुओं, उनके अणुओं की ऊर्जा में होगा या होगी, ठीक है, वृद्धि, अपरिवर्तित, कमी या पहले कमी या फिर वृद्धि, ठीक है। तो क्या होगा बच्चों, क्वेश्चन नंबर सात का क्या होगा, ए आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर क्या होगा, ए। क्या होगा बच्चों, वृद्धि होगा। अगर ये बताओ जिस ता मन किसी पदार्थ पर ताप बढ़ाने पर उनके अणुओं की ऊर्जा में होगी, अरे क्या होगी यार, वृद्धि होगी। देखो सुनो, अगर ऐसे समझो, मान लो कि यहाँ पे दिखा रहा हूँ, यहाँ पे दिखाई देगा, देगा, चलो देगा, देगा, ध्यान दो, देगा, सब कुछ देगा दिखाई, बस बने रहो, लाइक करो, शेयर करो, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को जोड़ो। देखो क्वेश्चन नंबर सात का ए क्या है बच्चों, ध्यान से, क्या, क्या होगा, वृद्धि होगा ना। क्या बढ़ा रहे हैं, ताप, किस पे बढ़ा रहे हैं, पदार्थ पे। देखो हाई कोई पदार्थ है, ध्यान से सुनो, इसको हम हीट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, हीट कर रहे हैं, हीट मतलब गर्म कर रहे हैं, तो श्योर सी बात है यार, हीट करेंगे टूटेगा, हीट करेंगे तो क्या होगा, टूटेगा। अब कुछ नहीं आता, ले लो यहाँ पे जल ले लो, एच टू ओ को ले लो, एच टू ओ को आप मान लो एक बीकर में रख दिया, इसको क्या किया, हीट किया, गर्म किया, क्या कर रहे हो, गर्म कर रहे हो, ध्यान से देखो, गर्म करोगे तो इनके जो अणु होंगे वाष्प बन के उड़ेंगे, और वाष्प बन के उड़ेंगे तो इनके अणुओं में जो क्या आएगा, ऊर्जा में वृद्धि आएगी, आएगी किस मतलब ऊर्जा तो अधिक लगेगा, और ऊर्जा में जितना अगर पानी को गर्म करना चाहोगे, जितना टेम्परेचर ज्यादा दोगे उतना ही आपको ऊर्जा लगाना पड़ेगा, किसी भी प्रकार से ऊर्जा लगाओ, लगाओगे कि नहीं लगाओगे, गर्म करोगे तो बोलो। और जितना ये ऊर्जा लेंगे इनके अणुओं की गति, गति में क्या होगा, गति जो मोशन करेंगे उसमें क्या आएगा, वृद्धि। तो क्वेश्चन नंबर सात का आंसर क्या होगा बच्चों, ए। क्वेश्चन नंबर आठ देखो, निम्न में से कौन सा युग्म यौगिक को प्रदर्शित करता है, शहद एवं नमक, ठीक है, दूध एवं पानी, शहद एवं पानी, पानी एवं साबुन। क्वेश्चन नंबर आठ, आठ का आंसर देखो क्या होगा बच्चों, पानी एवं साबुन। कह रहा है कि निम्न से कौन सा युग्म यौगिक, युग्म का मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनो, क्वेश्चन नंबर आठ, इसको साफ कर दें, चलो इसको साफ करते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ, युग्म बनाते हैं, युग्म बताते हैं आपको, एक बायोलॉजी में होता है युग्म, यहां पे अभ्यास प्रश्न पर ही बात कर रहे हैं, लेसन नंबर टू, ध्यान रहे, युग्म को समझो, युग्म का मतलब होता है जोड़ा।
कॉपी किताब लेके तैयार रहो, मजा आएगा इस वीडियो में। जितना क्वेश्चन है बेसिक चीज बता रहा हूं। चलो क्वेश्चन नंबर क्या है बच्चों? क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है कि निम्न में कौन सा युग्म यौगिक को प्रदर्शित करता है? कौन होगा? लास्ट वाला डी दिया होगा, पानी और साबुन, यही सही होगा। कौन होगा? पानी और साबुन। अरे दोनों को मिलाओगे तो अलग कर पाओगे, झाग देगा पानी, कौन दे रहा है कुछ समझ में नहीं आएगा। आएगा नहीं आएगा, मतलब जोड़ा बना रहे ना, ऐसा बनाए कि वो अलग ना दिखाई दे, एक साथ दिखाई दे, वो आपके क्या हो जाते हैं? युग्म। युग्म बोलो, समझ में आया है ना? शहद एवं नमक अलग दिखाई देंगे, पहचान जाओगे। शहद एवं पानी, दूध एवं पानी, समझ में आ रहा है? अब देखो क्वेश्चन नंबर नौ, नौ पर ध्यान दो। कितने क्वेश्चन को रहा, टोटल क्वेश्चन कितना है? उनतीस है। चलो पंद्रह आज करा देते हैं, चौदह कल करा देंगे, ठीक है? लाइव वीडियो में चौदह आज करा देते हैं और अगले वीडियो में करा देते हैं। ओके बोलो, अगर एक साथ आते हो कमेंट बॉक्स में जल्दी लिख के भेजना कैसे पढ़ना चाहते हो। कॉपी पेन लेके तैयार रहो, बेवकूफ हो, मोबाइल पे कम ध्यान दो। क्वेश्चन नंबर नौ ध्यान दो, निम्नलिखित में मिश्रण है। निम्नलिखित में क्या बच्चों मिश्रण? इस्तीफा, वायु, चाक, संगमरमर, धोने का सोडा, ग्लूकोज, दुधिया, उसमें तुतिया लिखा होगा, कॉपर सल्फेट, पीतल, दूध। ऑप्शन देखो, चाक, धोने, धोने का सोडा, वायु, ग्लूकोज, दूध, संगमरमर, तूतिया दूध, पित्तल, वायु, इस्तीफा दूध। ये आपके ऑप्शन थे। नौ का ऑप्शन जो आपके चार ऑप्शन में लास्ट वाला क्या होगा? सही होगा, पित्तल, वायु और इस्तीफा दूध। इसका कौन होगा? क्वेश्चन नंबर डी का सही। नौ का कौन सही होगा? डी। नौ का कौन सही होगा बच्चों? डी। समझ में आया? अब अगला क्वेश्चन नंबर दस आओ। क्वेश्चन नंबर दस पे ध्यान दो। दिया है क्वेश्चन नंबर दस, भूपटीय में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है। भूपटीय में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन है? देखते देखते बता दोगे। क्वेश्चन नंबर क्या बच्चों? भूपटीय यानी कि क्या होता है बच्चों? मैग्नीशियम। भूपटीय मतलब लगभग पृथ्वी के अंतर्गत ही आते हैं ना, तो क्या पाया जाता है? मैग्नीशियम। क्वेश्चन नंबर इसका भी डी सही होगा, मैग्नीशियम। ठीक है, एमजी सूत्र, मैग्नीशियम का सूत्र क्या होता है? एमजी, एमजी। समझ में आया बच्चों? अब देखो बच्चों, किसी भी एलिमेंट को, तत्व को लिखने का तरीका, अगर तत्व को लिखने में अभी कभी भी आपके दो अक्षर आती हैं तो आपका पहला अक्षर हमेशा क्या होगा? कैपिटल, और दूसरा क्या होगा? स्मॉल। केवल एक अक्षर आती है तत्व को लिखने के लिए हमेशा क्या होगा बच्चों? कैपिटल। जैसे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन। बोलो, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है?
और उसके बाद क्या बच्चों, कार्बन। ऐसे ये तरीका सीख लो। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ध्यान दो, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर ध्यान दो। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है? निम्नलिखित में शुद्ध पदार्थ छाटिए। शुद्ध पदार्थ मैंने बहुत ही डीपली आपको पढ़ाया था शुद्ध पदार्थ और अशुद्ध पदार्थ के बारे में। देखो दिया है सिलिकॉन, दूध, शहद, ग्लूकोज, पित्तल, साबुन। शुद्ध, इसमें से कह रहा है शुद्ध पदार्थ होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, शुद्ध पदार्थ क्या होगा बच्चों? बोलो, ग्लूकोज, पित्तल और साबुन, ये क्या होंगे बच्चों? शुद्ध पदार्थ होंगे। देखो आपका सिलिकॉन भी शुद्ध पदार्थ नहीं होता, दूध भी शुद्ध पदार्थ नहीं होता, ग्लूकोज। शुद्ध पदार्थ का मतलब होता है जो एक ही प्रकार के अभिकर्मकों से मिलकर बने होते हैं उसी को शुद्ध पदार्थ कहते हैं ना। बोलो, वीडियो को शुरू से देखो जितना इस चैप्टर का थ्योरी है। अब कहोगे कि सर जी आपने दूध, दूध एक ही प्रकार का पदार्थ होता है, बेवकूफ। ध्यान दो, मैंने बताया था एग्जाम्पल लेकर दूध के बारे में नहीं बताया, ध्यान से सुनो, ये शुद्ध पदार्थ नहीं है। इसका ऑप्शन मैं बता दे रहा हूं, सही पहले ऑप्शन सुन लो। इसका सही ऑप्शन क्या होगा? लास्ट ग्लूकोज, पित्तल एवं साबुन, यही होगा ना? बोलो। क्वेश्चन नंबर ग्लूकोज नहीं, ग्लूकोज भी नहीं होगा, साबुन भी नहीं होगा और पित्तल भी नहीं होगा। इसका सही ऑप्शन क्या होगा? सिलिकॉन और ग्लूकोज। क्या होगा इसका सही ऑप्शन? सिलिकॉन और ग्लूकोज। आपका दिया होगा बी, बी दिया होगा, ठीक है ना। तो आपका ग्लूकोज पित्तल साबुन नहीं हो सकता, सिलिकॉन दूध ग्लूकोज भी नहीं हो सकता, सिलिकॉन साबुन पित्तल ग्लूकोज नहीं हो सकता, केवल क्या होगा? सिलिकॉन और ग्लूकोज। कैसे कहोगे कि सर ये शुद्ध पदार्थ है? तो मैं बता कहोगे कि दूध भी शुद्ध पदार्थ है। एक मैं बता रहा हूं एग्जाम्पल, और एग्जाम्पल को समझो, नो आए कमेंट बॉक्स में लिखो। देखो इसको साफ कर रहा हूं, बता रहा हूं दूध कैसे शुद्ध पदार्थ नहीं है। दूध में आपके दो पदार्थ होते हैं, देखो कैसे, ध्यान से सुनो। दूध कैसा मिश्रण होता है? विषमांगी मिश्रण होता है, कहोगे समांगी होता है। समझो पॉइंट टू पॉइंट इसलिए बताते हैं। मान लो एक बीकर लिया, इस बीकर में हमने क्या रख दिया है? दूध। ये क्या है? दूध, पानी मत मान लेना, ध्यान दो। बहुत से बच्चे क्या करते हैं, मोबाइल खोल के गाना देखते हैं। पहले पढ़ाई कर लो बेटा, गाना तो बहुत सुनने मिला, पूरा लाइफ बचा है, ये पूरी लाइफ नहीं आएगा। देखो दूध, दूध को जब हीट करते हो ना, गर्म करते हो, क्या करते हो बच्चों? हीट करते हो, गर्म करते हो, तो दूध के ऊपर देखना एक क्या आ जाती है, लेयर आ जाती है, जिसे आप लोग कहते हो साड़ी। पहनने की साड़ी नहीं, दूध की साड़ी, ठीक है। ये जो होता है, ये आपका जो होता है प्रोटीन होता है, प्रोटीन बेवकूफो प्रोटीन। लो एक और चीज बता दिया कि दूध में प्रोटीन की कैसे पहचान होती है। कंसेप्ट समझो, कंसेप्ट ध्यान दो। क्या होता है बच्चों? प्रोटीन। अब देखो, अब बताओ, अब प्रोटीन को आसानी से अलग कर लोगे ना, दूध को अलग कर लोगे। और मैंने बताया था कि जो पदार्थ अलग होते हैं उसे विषमांगी कहते हैं। तो यार इसमें दो पदार्थ मिल गए तो शुद्ध कहां हुआ?
शुद्ध का मतलब जो एक ही प्रकार के पदार्थों अभिकर्मकों से मिलकर बना होता है। बोलो, समझ में आया? तो जो आपका सिलिकॉन होता है और जो आपका ग्लूकोज होता है, यह आपके एक ही पदार्थ होते हैं। समझ में आया? ऑप्शन नंबर बी सही होगा। बेसिक कंसेप्ट जो बता रहा हूं ध्यान दो, मजा आएगा। क्वेश्चन नंबर बारह पे बात करते हैं। पंद्रह क्वेश्चन आज, चौदह क्वेश्चन कल, अगले वीडियो में, कल की बात नहीं, अगले वीडियो में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह देखो, क्वेश्चन नंबर बारह क्या है? कह रहा है अंतराणुक बल नगण्य, नगण्य मतलब बहुत कम होता है, किसमें होगा? ऑप्शन देख के बता दोगे बेवकूफ। ठोस में, द्रव में, गैस में, इनमें से तीनों में, यानी में से कोई नहीं। किसमें होगा बेवकूफ? कुछ हम नहीं जानते। आंख मूंदो देखो गैस कहां है, गैस पे ट्रिक मारो। दिया है आपकी किताब में, दिया होगा सी। क्या होगा? सी, गैस में। क्या कह रहा है? अंतराणुक बल, बेवकूफो समझो, समझो बच्चों, समझो, मेहनत करो। इसलिए कह रहा हूं कि आप लोग मेहनत नहीं कर रहे हो, कभी-कभी वर्ड यूज हो रहा है बेवकूफ, इसलिए कि यहां पे ध्यान दो। जो बच्चे ध्यान देते हैं उनके लिए सैल्यूट है, सैल्यूट। और जो बच्चे ध्यान नहीं दे रहे उनके लिए बेवकूफ शब्द है। ध्यान दो यहां पे, यहां पे क्वेश्चन नंबर बारह का जो ऑप्शन सही है क्या बच्चों? सी, गैस में। कह रहा है कि अंतराणविक बल नगण्य होता है, मतलब बहुत कम लगता है। किसमें लगता है? गैस में, क्योंकि गैस के अणु क्या होते हैं? बहुत दूर दूर होते हैं ना, और बहुत दूर दूर होते हैं तो उनके अणुओं की गति करने की क्षमता बहुत कम होगी। होगी नहीं, उनके अणुओं की गति करने की क्षमता ज्यादा होगी और आकर्षण बहुत क्या होगा? कम होगा। तो अंतराणविक बल का मतलब आकर्षण होगा, तो किसमें होगा? गैस में। समझ में आया? क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्न पदार्थ में ऊर्ध्वपातन है। देखो ऊर्ध्वपातन को मैंने बताया था, इसका चार्ट बनाई थी, मैंने बताया था निम्न पदार्थ में ऊर्ध्वपातन है। क्वेश्चन नंबर कौन है बच्चों? तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह, तेरह ध्यान दीजिएगा। निम्न पदार्थ में ऊर्ध्वपातन है तो आपका कह रहा है सल्फर, नौसादर, बर्फ और या कोयला। तो कौन होगा? ऑप्शन नंबर बी, बी सही होगा, नौसादर। क्या होगा बच्चों? ऑप्शन नंबर इसका कौन सही होगा? बी। बी क्या होगा बच्चों? नौसादर। नौसादर लिख दे रहा हूं, बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। आ, मतलब बी होगा इसका सही आंसर। क्या होगा बच्चों? बी, बी है बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, ध्यान दो क्वेश्चन नंबर चौदह पे कह रहा है किस क्रिस्टलीय ठोस हैं। बोलो कौन होगा क्रिस्टलीय ठोस हैं? क्रिस्टलीय ठोस कौन होते हैं बच्चों? कागज, प्लास्टिक, रबर या शक्कर। शक्कर तो कभी होगा नहीं, है कि नहीं? कौन होगा? रबड़ होगा। कौन होगा? रबड़। आपका सही आंसर क्या होगा? रबड़ होगा ना। क्वेश्चन नंबर का, क्वेश्चन नंबर क्या है? क्रिस्टलीय ठोस होते हैं, क्या होगा बच्चों? बोलो। क्वेश्चन नंबर क्या होगा? दो ही चीज होगा, रबड़ या शक्कर। बोलो, शक्कर को हिंदी में कहते हैं शर्करा, तो क्रिस्टलीय ठोस कौन होगा? बेवकूफो ध्यान दो, शक्कर होगा।
डी। इसका सही ऑप्शन क्या होगा? डी। नौसादर का भी नहीं होगा, थोड़ा सा मिस्टेक मुझसे हो गया, गलती हो गई, सॉरी। क्या होगा बच्चों? शक्कर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, लास्ट क्वेश्चन आज का, पंद्रह क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह ध्यान दो। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या है, ध्यान से सुनो। कह रहा है कि प्रेशर कुकर से खाना जल्दी पक जाता है, क्यों? क्योंकि जल का क्वथनांक बढ़ जाता है। मतलब जल का क्वथनांक क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। पूछो कैसे, इसके कई आंसर होंगे लेकिन शॉर्ट में बता रहा हूं। अगर मान लो कि प्रेशर कुकर के अंतर्गत, ये मान लो प्रेशर कुकर बना नहीं रहा हूं, इसमें जो भी आपके भाप होते हैं, अगर क्या बोलते हैं, जो आपके बीकर होते हैं, बीकर का जब ऊपर का जो भाग खुला होता है उस कारण आपके वाष्प बाहर निकल जाते हैं, लेकिन इसके वाष्प उसी में रहते हैं ना, जल्दी निकलते नहीं है ना, तो उसका हीटिंग और उष्मा का हीटिंग दोनों का हीटिंग बढ़ गया, दोनों की ऊर्जा बढ़ जाएगी, इसलिए इसमें खाना क्या हो जाता है, जल्दी पक जाता है। इसका बहुत सारे आंसर होते हैं लेकिन शॉर्ट में मैंने आपको आंसर बताया। तो इसका जो आंसर होगा उसका आंसर पंद्रह क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जल का क्वथनांक क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, यानी कि इसका ऑप्शन सही होगा ए। इसका ऑप्शन क्या सही होगा बच्चों, ए। समझना जो भी क्वेश्चन है, यानी कि पंद्रह क्वेश्चन करा दिया, अब बच्चे का टोटल आपकी अभ्यास नंबर दो में कितने क्वेश्चन हैं, पंद्रह, अरे सो पंद्रह करा दिया, कितने हैं उनतीस, चौदह कल करा देंगे। बोलो, अगर ये वीडियो अच्छा लगा, समझ में आया, शेयर करो, लाइक करो, ज्यादा से ज्यादा दोस्त जोड़ो। बच्चों मैं आपके साथ हाजिर हूं, जो भी प्रॉब्लम है कमेंट बॉक्स में लिखो, नहीं समझ में आता है वीडियो मत देखो, समझ में आता है तब देखो। मेहनत करो, लग लाएगी मेहनत, मेहनत रंग लाएगी, ठीक है, ओके, धन्यवाद, सत श्री अकाल।